नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Tc tailor चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, जैसे कि ये आप देख सकते हैं इंडस्ट्रियल मशीन है, नई है। तो अगर आपका मान लीजिए शटल टाइमिंग आपकी मशीन की आउट हो जाती है, चूका देने लगती है मशीन, धागा काटने लगती है, शटल सही से नहीं बंध रहा है, और क्या होता है सुई सलाख भी आपकी सही से सेट नहीं है, तो इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि आपको कहाँ पर बांधना है, क्योंकि ये इसकी जो शटल टाइमिंग बंधी हुई है वो कंपनी की तरफ से बंध के आई है और इसकी सेटिंग इतनी बेहतरीन है, मतलब आप चाहे हल्के कपड़े पे चौदह नंबर सुई चलाएं, बिल्कुल हल्के कपड़े पे, और चाहे जो है हौजरी पे चलाएं, और चाहे तो आप कितने भी मोटे पे चलाएं, मतलब पैंट वगैरह पे चौदह नंबर सुई से ही आराम से आप जितना चाहें उतना मोटा निकाल सकते हैं। तो महीन से महीन कपड़े पे चलती है और कभी भी चूंका वगैरह नहीं आता है कोई भी। जैसे कि इस मशीन के हम आपको सेटिंग दिखाएंगे, अगर वैसे आप करेंगे तो फिर आपकी मशीन जो है बहुत ही बेहतरीन चलेगी और हर किसी कपड़े पे चलेगी। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा। तो दोस्तों सबसे पहले हम हौजरी पे आपको लगा के दिखाते हैं। ये देखिए, मतलब आप देख सकते हैं कहीं पर भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, मशीन बहुत ही फर्स्ट क्लास चल रही है। और जो आप देख सकते हैं सिलाई दोनों तरफ एक बेहतरीन है, ना ही कोई चूका, ना ही कोई दाना, ना ही कुछ भी नहीं। ये देखिए, तो सिटिंग मैं आपको सबसे पहले दिखा देता हूँ। देखिए हौजरी पे चल रही है ना। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए अब हम इसको लगाते हैं, कितना मोटा है यहाँ पर, अब देखिए पार कर दिया। ये भी हौजरी का है, देखिए कितना मोटा है यहाँ पर हो रहा, कितना ज़्यादा है। और यहाँ पर देखिए इसने पार कर दिया, देखिए धागा ख़त्म हो गया है। और चूके की बात करें तो देखिए कहीं पर भी चूका वगैरह नहीं है, है ना। बेहतरीन मशीन चल रही है। अब मतलब ऐसे ही सभी कपड़ों पे चलती है, हौजरी पे चल गई तो समझ लीजिए सब पे चल जाती है। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इसकी सेटिंग। तो अब सबसे पहले सुई की सलाख हम दिखाएंगे कि ये कितना नीचे तक जाती है। अगर आपकी उतनी नीचे नहीं जाती, उससे ज़्यादा नीचे जाती है तब भी प्रॉब्लम है, अगर उससे ज़्यादा ऊपर जाती है तब भी प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले शटल टाइमिंग सेट करने से पहले आपको सुई की सलाख को सेट करना होता है, उसके बाद ही शटल टाइमिंग आपको सेट करना है। चलिए हम आपको अब दिखाते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले सुई की सलाख को नीचे हम लाते हैं और आपको दिखाते हैं। ये देखिए इससे ज़्यादा नीचे नहीं होती। तो देख सकते हैं इतनी हमारी नीचे आती है, मतलब इससे ज़्यादा नीचे नहीं आती है, है ना। तो इतनी नीचे आपको करना है। आपको साइड में फ़ोटो भी दिख रहा होगा कि देखिए अब ऊपर जा रही है, बस इतनी आपके नीचे सुई के सलाख होना चाहिए। अब अगर मान लीजिए इससे नीचे है या फिर ऊपर है तो आपको इसको सेट कर लेना है या इसी जगह पे। और अगर आपको सुई की सलाख सेट करना नहीं आती, मतलब कहाँ पर आप सोचेंगे, आप सोचेंगे कहाँ पर से हमको सुई की सलाख को ऊपर नीचे करना होता है, तो देख सकते हैं मैं आपको दिखाता हूँ। तो देखिए ये वाला जो कैप दिख रहा है ना, अगर इसको हम निकालते हैं यहाँ से, अभी मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए। तो इसमें देखेंगे आप सुई के सलाख जब नीचे करेंगे, ये पेंच दिख रहा होगा एक, ये जो पेंच है इसको आप लूज करेंगे तो सुई की सलाख को जितना चाहे नीचे कर सकते हैं, जितना चाहे ऊपर कर सकते हैं। तो ये पेंच से ही होता है। और उसके बाद फिर दोबारा से कैप इसको लगा देना होता है। अब पहली चीज़ आपके समझ में आ गई। अब देखते हैं शटल। तो दोस्तों यहाँ पर अब मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए, ये हमारी शटल टाइमिंग ये है बंधी हुई, लगभग लगभग मतलब सुई के जो सुराख है उससे एक एम एम ऊपर है बंधा हुआ ये। अगर आप इसके सुई के सुराख के बिल्कुल ही कगर में बांधेंगे, जैसे कि ये ये है, है ना, मतलब अगर आप ये देखिए, ये जो सुई का सुराख है इससे आपको यहाँ पर बांधना है, यहाँ पर, ठीक है ना। मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए। तो अब यहाँ पर अगर आप बांधेंगे तो बिल्कुल ही आपकी बेहतरीन, बिल्कुल ही बेहतरीन आपकी मशीन चलेगी। तो यही जो मेन सेटिंग है वो आपको करना है। अगर आप जो है सुराख के बिल्कुल किनारे पे, मतलब सुराख के बिल्कुल ऊपर इसको बांध देंगे यहाँ पर, मतलब यहाँ पर बांध देंगे तब भी नहीं चलेगी। अगर आपने ज़्यादा ऊपर बांध दिया इसको तब भी नहीं चलेगा। यहाँ पर आपको बांधना है इस तरीके से। तो देख सकते हैं इस तरीके से इतना रहना चाहिए ताकि तुरंत ही धागे को उठा ले। धागा एक मिनट डाल के मैं आपको दिखाता हूँ। तो अब देखिए, ये देखिए, फंदा इसने तुरंत ही पकड़ लिया। अगर आपकी सुई के सलांग ऊपर होगी ज़्यादा तो ये फंदा नहीं पकड़ पाएगी, मतलब मशीन जो है वो फंदा नहीं ले पाएगी। अगर ये सुई मान लीजिए ऊपर बंधी है, सुई की सलांग ऊपर बंधी है, तो ये नहीं पकड़ पाएगी ठीक से। सुई की सलांग आपकी बिल्कुल फिट होना चाहिए अपनी जगह पे, उसके बाद ही ये शटल अच्छे से और काम करता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपको बांधना है, और बांधना बहुत लोगों को पता नहीं होगा कि कैसे बांधना है। तो ये पेंच दिख रहे होंगे आपको तीन, तो देख सकते हैं यहाँ पर ये एक पेच लगा, एक ये लगा, दो पेच हैं। इनको आप लूज करेंगे तो शटल ये अपने आप ही घूम जाएगा, मतलब जिधर चाहें उसको आप घुमा सकते हैं। तो इसको सुई को आपको नीचे करना है फिर उसके बाद इस तरीके से, और शटल जो है आपका, शटल आपको दोनों हाथों से पकड़ लेना है, सुई को ऊपर करना है, और जहाँ पर हो ये जैसे मैंने सेटिंग बताई वहाँ पर आपको बांध लेना है, ओके। और उसके बाद जो है इन पेंचों को नी इस तरीके से रखने के बाद और नीचे से पेंचों को टाइट करना है, कि ऊपर आपको दिख नहीं रहे हैं तो नीचे से आपको इसको जब पलटेंगे मशीन को तो पेंच उनके टाइट कर लेना है। अगर आप शटल बांध लेते हैं तो आपको पता होगा किस तरीके से खोला जाता है, किस तरीके से बांधा जाता है, पर इस तरीके यही बेस्ट सेटिंग है, इसको आप यूज कर सकते हैं।